Hey guys, welcome back to next tricks. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि आप अपने कंप्यूटर की स्क्रीन किस तरह रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आप कोई प्रेजेंटेशन रिकॉर्ड करना चाहते हैं, कोई गेम रिकॉर्ड करना चाहते हैं, या फिर आप कोई यूट्यूब के लिए वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो बहुत ही आसानी से आप अपने कंप्यूटर की स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे Joyoshare VidiKit को। इसका डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर आ जाएं। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ये screen record कर सकता है, वीडियो कटर है और कन्वर्टर भी है। तो इसको आप फ्री ट्रायल के बटन पर क्लिक करके अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद इसको अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करें और इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करें। तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके कुछ और भी फीचर्स हैं, जैसा कि कन्वर्ट सेक्शन में आप वीडियो कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो कटर मौजूद है, वीडियो ज्वाइनर और वीडियो कंप्रेसर। लेकिन वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए हम यहाँ रिकॉर्ड के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर screen recorder मौजूद है और इसके अलावा ऑडियो रिकॉर्डर भी मौजूद है। तो कंप्यूटर की स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए हम screen recorder के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने screen recorder ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन की डायमेंशन सेट कर लें कि आप अपने कंप्यूटर का कितना एरिया रिकॉर्ड करना चाहते हैं। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा साइज़ दिए गए हैं, या फिर आप इसको मैनुअली भी एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको फुल स्क्रीन पर ही कर देता हूँ। यहाँ से भी आप इसकी विड्थ और हाइट चेंज कर सकते हैं। और इसके बाद हमारे पास ऑप्शन है स्पीकर का। आप अपने कंप्यूटर के स्पीकर की वॉइस भी रिकॉर्ड करना चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप अपने कंप्यूटर के माइक्रोफोन को रिकॉर्ड करना चाहें तो उसकी भी वॉइस यहाँ से रिकॉर्ड हो जाएगी। आप इसको म्यूट भी कर सकते हैं और ऑन भी कर सकते हैं। और इसके साथ रिकॉर्ड का ऑप्शन मौजूद है, यहाँ से आप अपने वीडियो की रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन मौजूद है, इसकी सेटिंग्स हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बेसिक रिकॉर्ड सेटिंग्स में सेव टू का ऑप्शन मौजूद है कि आपकी रिकॉर्डिंग कहाँ पर सेव हो। आप यहाँ से उसकी लोकेशन चेंज भी कर सकते हैं। और इसके बाद हमारे पास ऑप्शन है फॉर्मेट का। आप अपनी वीडियो की फॉर्मेट चूज़ कर सकते हैं कि किस फॉर्मेट में आपकी वीडियो सेव हो। इसके अलावा यहाँ पर डिवाइसेस का ऑप्शन भी मौजूद है। मुख्तलिफ डिवाइसेस यहाँ पर दी गई हैं, आप जिस डिवाइस के लिए वीडियो रिकॉर्ड करना चाहें उसको चूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ एच डी वीडियो का ऑप्शन भी मौजूद है और वेब वीडियो, लेकिन मैं यहाँ से इसको एम पी फोर को ही चूज़ कर लेता हूँ। और इसके बाद हमारे पास ऑप्शन है शॉर्टकट का। आप वीडियो रिकॉर्डिंग को स्टार्ट और स्टॉप करने के लिए भी यहाँ से शॉर्टकट को चूज़ कर सकते हैं।
और इसके बाद ऑप्शन है watermark का। आप अपनी वीडियो में अगर कोई watermark ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से वो फाइल भी चूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद हमारे पास ऑप्शन है रिकॉर्ड टाइम ऑप्शंस का। आप यहाँ पर टाइम एंटर कर देंगे तो मैनुअली वो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पे आप अपनी रिकॉर्डिंग को यहाँ से शेड्यूल भी कर सकते हैं। यहाँ से इसको टिक पे क्लिक करें और स्टार्ट टाइम और स्टार्ट टाइम लिख दें तो वीडियो रिकॉर्डिंग शेड्यूल हो जाएगी और उसी टाइम के मुताबिक ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। और इसके बाद हमारे पास ऑप्शन है कर्सर का। आप अपने माउस का कर्सर अगर शो करना चाहते हैं तो इसको ऑन कर दें। और इसके बाद हाईलाइट कर्सर का ऑप्शन भी मौजूद है। आप अपने माउस के कर्सर को हाईलाइट कर सकते हैं। और इसके बाद हाईलाइट्स क्लिक्स हैं। यहाँ पर आप कोई भी पॉइंटर को चूज़ कर सकते हैं कि जब भी आप माउस से क्लिक करें तो वो एक डिफरेंट शेप में शो हो। तो ये सेटिंग करने के बाद यहाँ से रिकॉर्ड के बटन पर क्लिक कर दें तो आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से ये वीडियो को रिकॉर्डिंग करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से वीडियो प्ले कर देता हूँ। तो अब आप अपनी स्क्रीन पर जो भी काम करेंगे वो रिकॉर्ड होता जाएगा। तो मैं यहाँ से कुछ टाइम के लिए वीडियो को प्ले किए रखता हूँ ताकि आपको दिखा सकूँ वीडियो रिकॉर्डिंग। तो जब आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कंप्लीट हो जाए तो टास्क बार से जाके आप इसको स्टॉप या पॉज कर सकते हैं, या फिर अगर आपने शॉर्टकट सेलेक्ट किए हुए हैं तो वो प्रेस करके भी आप वीडियो रिकॉर्डिंग स्टॉप कर सकते हैं। तो वीडियो रिकॉर्डिंग स्टॉप होने के बाद ये ऑटोमेटिकली इसी सॉफ्टवेयर में आ जाएगी। तो यहाँ से आप इसकी माइनर सी एडिटिंग भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से इसके एडिट के बटन पर क्लिक करें तो आप इसको स्टार्ट से और एंड से कट भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे स्टार्ट में यहाँ से इतना पार्ट नहीं चाहिए और एंड से भी मैं इतना पार्ट कट करना चाहता हूँ और इसको ओके कर दें तो ये न्यू क्लिप सेव हो जाएगा। तो इसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से अपने कंप्यूटर की स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको आज का ये सॉफ्टवेयर पसंद आया होगा। इसका डाउनलोड लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।